Hello everyone, welcome to YouTube channel Unique Master Classes. तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जो SKAUST का पेपर हुआ था Assistant cum typist का, तो उसमें जो जीके के क्वेश्चन आए थे जनरल नॉलेज पोर्शन से, हम उनकी बात करेंगे इस वीडियो में। तो इसमें जो क्वेश्चंस पूछे गए थे कुछ इस तरह से थे, उनके आंसर भी हम बताएंगे आपको कि क्या-क्या उनके आंसर आ रहे थे। तो पेपर ना ही ज़्यादा मुश्किल था और ना ही ज़्यादा इजी था, मॉडरेट लेवल था। तो हम इसकी बात करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे जो जनरल नॉलेज से पूछा गया था वो चिल्का लेक का पूछा गया था कि Chilika lake is in which state, कौन सी स्टेट में है। तो ऑप्शन आपके सामने है, तो आपको पता होना चाहिए कि चिल्का लेक स्टेट जो है, जो चिल्का लेक है वो हमारे पास उड़ीसा में है, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। और दूसरा क्वेश्चन पूछा गया था first Muslim ruler of Kashmir was, के जो फर्स्ट मुस्लिम रूलर है कश्मीर का वो कौन था? सुल्तान सदरुद्दीन, फिरोज शाह तुगलक या सुल्तान ज़ैनुल आबिदीन या अकबर। तो इसमें से आपको पता होना चाहिए कि जो ऑप्शन ए था ये राइट आंसर था, क्योंकि सुल्तान सदरुद्दीन जो है ये किसको कहा जाता है, ये रिंचन को कहा जाता है, ठीक है। और यहाँ पे आपको ये पता होना चाहिए कि इतने इन्होंने क्या किया था, इस्लाम को कन्वर्ट किया था, तो इनको बुलबुल शाह के नाम से भी जाना जाता है। तो ये याद रखना है आपने कि हमारे पास एक्चुअल में इनको बुलबुल शाह नहीं कहा जाता है, जो रिंचन था इन्होंने क्या किया था, इन्होंने इन्होंने कंटेक्ट किया था सैयद शरफुद्दीन के साथ, तो वो क्या थे, बुलबुल शाह के नाम से जाने जाते थे, ठीक है। तो ये याद रखना कि सदरुद्दीन जो है वो राइट आंसर है, ठीक है। तो इनको सदरुद्दीन का नाम दिया गया था रिंचन को, तो ये आपको पता होना चाहिए। तो ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था हमारे पास, which capital city is the geographical centre of India, के कौन सी कैपिटल सिटी जो है वो ज्योग्राफिकल सेंटर है इंडिया का। तो इसका राइट आंसर था नागपुर। ओके, नागपुर जो कैपिटल सिटी है ज्योग्राफिकल सेंटर ऑफ इंडिया माना जाता है। उसके बाद क्वेश्चन पूछा गया था which is the first Indian state to have three capitals, कि कौन सी पहली इंडियन स्टेट थी जिसकी तीन कैपिटल्स थी। तो इसका राइट आंसर आंध्र प्रदेश आ रहा था, option A. Okay, next question है which lake is located in route to Shri Amarnath ji cave. ये क्वेश्चन बार बार एग्जाम में आ चुका है, तो ये शीश नाग इसका राइट आंसर आ रहा था, option B is the right answer. फिर क्वेश्चन आया हुआ था article 370 of the constitution came into force on, कि जो आर्टिकल 370 था ये कब फोर्स में आया था। तो इसका राइट आंसर था 14 मई 1954, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आया हुआ था which union territory in India has the country biggest international yoga centre, कौन सी यूनियन टेरिटरी में कंट्री का बिगेस्ट इंटरनेशनल योगा सेंटर है। तो याद रखना जम्मू एंड कश्मीर ही इसका राइट आंसर था, ऑप्शन बी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, national productivity day is being celebrated each year on, के जो हमारे पास नेशनल प्रोडक्टिविटी डे होता है ये कब सेलिब्रेट किया जाता है। तो ये हमारे पास 12 फरवरी को किया जाता है, ठीक है।
ऑप्शन सी इसका राइट आंसर था। उसके बाद who has been appointed as secretary to the honourable president of India Draupadi Murmu, के जो इनका जो हमारे पास सेक्रेटरी कौन अपॉइंट किया गया है, जो हमारी प्रेसिडेंट हैं द्रौपदी मुर्मू का सेक्रेटरी कौन है, तो इसका राइट आंसर था राजेश वर्मा, ठीक है, Rajesh Verma is the right answer. फिर था हमारे पास ATP Cup is associated with the game of, actual में ये टेनिस से बिलोंग करता है, लेकिन इनमें से ऑप्शन दो थे, table tennis, lawn tennis, basketball या बैडमिंटन, तो lawn tennis is the right answer, B option is the right answer. Okay, फिर क्वेश्चन पूछा गया था हमारे पास, हाँ, which of the following was the first paper issued currency issued by RBI, तो इसका राइट आंसर क्या था? इसका राइट आंसर था R S five rupee note जो था वो पहला फर्स्ट पेपर करेंसी इशूड की थी आरबीआई ने। उसके बाद था what is the theme of national science day 2023, 2023 का जो नेशनल साइंस डे था उसका थीम क्या था? तो global science for global wellbeing is the right answer. Okay, option A इसका राइट आंसर था। उसके बाद था in which year East India Company acquired Bombay from Portuguese, के कौन से साल में ईस्ट इंडिया कंपनी ने बम्बे को पुर्तगीज़ से लिया था? तो इसका राइट आंसर क्या था हमारे पास? तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Who was the captain of Indian hockey team in Tokyo Olympics 2020? 2020 में इंडियन हॉकी टीम का कैप्टन कौन था टोक्यो ओलंपिक के दौरान? तो इसका राइट आंसर है मनप्रीत सिंह। ओके, ये आपने याद रखना है, option A is the right answer. The growth rate of population during 2001-2011 in India was, कि जो ग्रोथ रेट ऑफ पॉपुलेशन था 2001 से 2011 के बीच में इंडिया का क्या था? तो ये हमारे पास ऑप्शन ए है 17.64% था, ठीक है, growth rate of population during 2001 to 2011। Next question, who among the following was the president of Indian National Congress at the time of independence? Independence के दौरान इंडियन नेशनल कांग्रेस का प्रेसिडेंट कौन था? तो ये option B is the right answer है, जे बी कृपलानी जो थे वो हमारे पास इंडियन नेशनल कांग्रेस के क्या थे, प्रेसिडेंट थे इंडिपेंडेंस के टाइम। नेक्स्ट क्वेश्चन है 1939 में Subhash Chandra Bose was elected as president of Congress party और डिफीटिंग, इन्होंने किसको हराया था? तो इन्होंने हमारे पास पट्टाभि सीतारमैया को हराया था। Option D is the right answer. Okay, question number 50 का कुछ और क्वेश्चन थे यहाँ पे हमारे पास जो रह गए हैं, हाँ तो वो क्वेश्चन थे हमारे पास कुछ ये जीके के।
Shihabuddin Pura founded by Shihabuddin is known as, तो उसे क्या कहा जाता है? तो शादीपुर। ओके, उसके बाद के टू की हाइट पूछी थी, तो ये आपको पता होना चाहिए छियासी सौ ग्यारह मीटर है। ठीक है, option B is the right answer, option B. Next question, which mountain divides Kashmir and Ladakh range? तो ये आपको पता होना चाहिए कि कौन सा माउंटेन रेंज जो है वो कश्मीर से हमारे पास लद्दाख को क्या करता है, अलग करता है। बुर्जिल, अफरवात, तोशा मैदान ऑप्शन हमारे पास दिए हुए हैं, या फिर काजीनाग। तो ये आपको पता होना चाहिए कि जो हमारे पास कश्मीर को अलग करता है, लद्दाख को एक दूसरे से डिवाइड करता है, तो वो हमारे पास कौन सा है? तो वो हमारे पास आ जाएगा हमारे पास यहाँ पे option A is the right answer, Burzil pass. ये आपको पता है ये बाइफर्केट्स करता है कश्मीर और लद्दाख को, ये याद होना चाहिए आपको, बुर्जिल पास। नेक्स्ट क्वेश्चन था Pot pass is famous pass in which range? Pot pass किस रेंज में है? तो पोर्ट पास आपको पता होना चाहिए, पोर्ट पास है जो हमारे पास, वो हमारे पास ज़ंस्कर रेंज में आता है, ये याद रखना आप। तो इसका राइट आंसर ज़ंस्कर रेंज आ रहा था। ठीक है, पोर्ट पास जो है ये आपको पता होना चाहिए कि जो हमारे पास लद्दाख रीजन है वो टर्मिनेट्स होता है जोजिला पास में, इसी रेंज में, और ये इसमें जहाँ से वैली ऑफ कश्मीर जो होती है वो शुरू होती है। और पोर्ट पास की बात कर रहा हूँ मैं, तो पोर्ट पास जो है ये हमारे पास ज़ंस्कर रेंज में ही आता है। Jammu and Kashmir reorganisation act was passed and assented by president India on, मतलब कि Jammu and Kashmir reorganisation act passed कब हुआ था और उसको असेंट कब मिली थी प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की। ऑप्शन आपके सामने है, अगस्त नाइन टू थाउजेंड नाइनटीन, अगस्त फाइव टू थाउजेंड नाइनटीन या जुलाई ट्वेंटी टू थाउजेंड ट्वेंटी या सितंबर फाइव टू थाउजेंड ट्वेंटी। यहाँ पे इस क्वेश्चन में इन्होंने पास्ट भी पूछ लिया और असेंट भी पूछ लिया। एक्चुअली में पास्ट पाँच अगस्त दो हज़ार उन्नीस को हुआ था और असेंट मिली थी इसको जो मंजूरी वो नौ अगस्त दो हज़ार उन्नीस को मिली थी। तो मेरे हिसाब से इसका राइट आंसर ए ही आएगा। ठीक है, option A is the right answer. Under the scheme of PM Kisan Samman Yojana eligible farmers will receive how much amount per annum in rupees. तो इसमें आपको याद रखना चाहिए ये हमारे पास सिक्स थाउजेंड है। ठीक है, सिक्स थाउजेंड ये इंस्टॉलमेंट में कर करके ये two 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 thousand करके ये देते हैं, तो साल में सिक्स थाउजेंड है, ये आपको पता होना चाहिए। रिवर इंदस ओरिजिनेट्स फ्रॉम, कौन से रेंज से ये पूछा गया है कि ओरिजिनेट होता है? हिंदू कुश, हिमालयन रेंज, काराकोरम रेंज या कैलाश? तो ये कैलाश रेंज से जो होता है ओरिजिनेट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेंसन जो था एक ग्रेट म्यूजिशियन था अपने वक्त का, वो किसकी कोर्ट में था? तो ये अकबर की कोर्ट में था। Option C is the right answer. ठीक है, ये कुछ क्वेश्चन थे हमारे पास जीके के रिलेटेड, तो ये आपको पता होना चाहिए कैसे क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। ये क्वेश्चंस बाकी भी जो हमारी वीडियो देख रहा है उनके लिए भी इंपॉर्टेंट होंगे। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही काफ़ी है। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को शेयर कर देना। Take care of yourself.